मैं प्रभात कुमार सिंग एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल जीटी कुरुजी पर और आज मैं आप सुब के लिए लेकर आ गया हूँ लूसें जूनियर इंग्लिस ग्रैमर के चैप्टर 12 जो की है जेंडर उसके एक्सरसाइज 4 के शॉलिशन को लेकर के जानते इसमें क्या है तो दिया हुआ डिरेक्शन में रीड द वर्ड्स गीवन विलो यह जो रेड कलर में है और राइड दियर मैस्कुलीन जेंडर और उनक इसमें इसमें ही मैंने इस लाइन में दिया है वागी जो है यह इसके भाग्टर 12 छोग करें और आगे बढ़ें से पहले आपको बताना चाहूंग अभी उपराई बटन में आपको लिंक नजरा रहा होगा एक्सरसाइस 3 का इसी चैप्टर 3 का इसका ।बधे Deutschा वीडियो माकि आपको बताना चाओँ का मारे चैनल पर बुके नाम से ही आजन जैसे ऑफ को गएठ ग्रयाfa और सबसे इंपोर्टेंट जो है प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा ग्रैमर टोपिक्स इन इंग्लिश उसमें टेंस वाइस नेरेशन इन सब और का डॉक मेंस कुटता तो इसका फैमनिन क्या मैस कुलीन क्या रीड चलकता इसमें थोड़ा सा जो है वह मिस्टेक हो गया है और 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 यह को सिन में इसके लिए कोई बात नहीं है जैसे मैस कुलीन देना है तो डॉप तो तो इसका तो फेमनीन नहीं आप और हो गया तो जैसा कोस्टन में था मैंने उसके नुसा लिख दिया नन का हो जाएगा मौंक ठीक है यह ठीक है नन मिन्स सन्यासनी मौंक मिन्स सन्यासी रैम भेरा यू भेरी इसका पिछले इसका उचारण यू होता है यू एन वाले में यह फिर से का हो जाएगा मैडम फॉक्स का हो जाएगा विक्षन भट मीन्स स्वाम लूमτι मादा मादा लूम्री और व्िक्षन और इसी क्या प्रकार से ہीरो उड़ीन जानते यह होगे अगला बोर्ड सुवर होगा सुवरी तो इसका सो हो जाएगा सुवर होस्ट आप जाने कि यहां पर सही पूछ यह ना तो यह मतलब मिसलेनियस है आप इससे यह मिला लेना चाहिए यह हो तो यह हो जाएगा मतलब अपोजिट जेंडर है इसमें मुझे लगता है शायद पिछले वाल कि यह जो यह आप जिट जेंडर देना है मतलब जो दिया गया उसका पॉजिट जिटी डॉग कुलिंग है तो बीच स्ट्छिंड को जायाएगा ननसन्यासनी है इसका सन्यासी हो जाया अरेम भेरा है यू हो जायएगा सर का मैडम है ना और फॉक्स है ईन लोम्डी तो यहा कर दूंगा आगे है क्लब देखिए एक चीज़ का दिया गया नहीं जबरदस्ती करके तो एक बात है लेगने जबरदस्ती में आएंगे तो बॉइट हो जाएगा लैस है न तो छोकड़ी लेड छोकरा मेंस नहीं चोड़ाएगा विशूआट घाटी तो विशूआश खात नी हो गया यहाइड जिसका नहीं होगा जवर्दस्ति नहीं देना है क्योंकि कॉमन कैमेल जो है वो कॉमन जेंडर आपके एक्जामपल में भी दिया हुआ है ठीक है वाइफ का पतनी का पती हस्वेंड जीव यहूदी तो यहूद नी जीवेस फादर का मदर निग्रेस का निग्रो नहां हबसी का हबसी का हबसी कुईन का किंग जानते होंगे रानी का राजा फिर अगला आजये नेफ्यू नेफ्यू का नीस और मास्टर का मिस्ट्रेस नेफ्यू मतलब बतीजा बांजा नीस मिन्स बतीजी बांजी मास्टर मिन्स मालिक मिस्ट्रेस मिन्स मालकिन एमप्रेस मिन्स और एंपरण मिन समराथ अंटर मिन शिकारी हंट्रेस मिन सिकारणी एरिस पढ़ेंगे इसको उत्तराधिकारणी एर माने उत्तराधिकारी यह पढ़ेंगे और इसको जो है वो एरिस पढ़ेंगे एरिस पढ़ेंगे ठीक है उचाण यह एन में आता इसलिए इसमें लगता है मतलब किसी की संपत्य वगरह का होता है विषाल का बच्छस देवी गडवता प्रिंसेस राजकुमारी प्रिंस राजकुमार विड़ो वर वह आपको विधुर विद्वा का मेयर घोडि तो होर्स करएब तो इसले लेखी का तो आपको रोटप्रेस इंस्ट्रक्टर आइ हृन उस्को दो तो आपको करें, इस दे है, निरदेस नहीं होगा। देख लेंगे आपके बुक में इसका दिया होगा इंस्ट्रक्ट्रेस फाउंडर हो गया कोई चीज के संस्थापक तो संस्थापी का इंचेंटर जादूगर तो जादूगर नी मेल चाइन यानी नर बच्चा तो माधा बच्चा वाशर मुमन धोबन तो वाशर मैन का दोवी मदर इनलो सास का फादर इनलो ससूर वुमन डॉक्टर का मैन डॉक्टर लेडी डॉक्टर नहीं होता है ध्यान में रखिये गई है ना मेड सर्वेंट का मैन सर्वेंट इसमें बताये थे कि यहां जो हम लोग शॉट में जब बोलते हैं तो तो इसमें से सर्वेंट हटा दे एक वार फिर से मैं रिमांड कराना चाहूंगा कि कोश्चन इसमें जो है सो गलत हो गया था और पॉजिट जेंडर है नहीं इसमें पॉजिट जेंडर देना था और और कोई क considerson हो तो कमेंट करें आप रिपलाई में जर देता हूं थोरी देर से ही हैar और कैसा लगता है हमारा विडियो इसके बारे में भी कमेंट करें चैनल पर ने है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्री जब कर लिए और साथ में नोटिफिकेशन विल में Have a nice day.